दोस्तो बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट करते हैं इस वीडियो के अंदर बात करने वाले हैं ITC Limited के बारे में जहांबत कमपनी ने अपने quarter 4 के result को डिकलायर कर दिया है result के अंदर कुछ importing key points कुछ hidden points में आपके साथ share करने वाला हूँ तो वीडियो में आखरी तक बने रहेगा आप देख सकते हैं आजी के दिन कमपनी ने financial result तो डिकलायर किये ही है साथी साथ कमपनी ने dividend प्लस special dividend यहां पर announce किया है सबसे पहले बात कर लेते हैं कि कमपनी ने कितने रुपे का dividend यहां पर दिया है 9 रुपे per share का dividend कमपनी ने यहां पर अपने shareholders के लिए announce किया है तो बहुत ही शांदर dividend कमपनी यहां पर अपने shareholders को देने जा रहे है तो यदि आपने ITC के अंदर investment कर रखा है तो dividend के लिए तो definitely यहां पर आप अपनी positions को hold कर सकते हैं dividend king company यह माने जाती है जिसका dividend yield percentage भी हमें लगबग 4 प्रतीशत से भी ज़्यादा का देखने को मलता है अब बात कर लिए अब बात कर लिए थे company के financial result के बारे में consolidated financial result में आपके सामने open कर लिए हैं सारे figures रूपीजीन करोर्स में हैं सबसे बिले आपको quarter 4 के numbers देखने को मिलेंगे देन आपको last year के quarter 4 के numbers देखने को मिलेंगे और उसके बाद आपको quarter 3 के numbers देखने को मिलेंगे तो सबसे बिले बात कर लेते हैं company की total income के बारे में तो quarter 4 के अंदर company ने 19,666 करोड रूपे की income generate करी है जोकि last year के quarter 4 में अगर आप देखेंगे तो 18,252 करोड की थी यानि की year on year basis पर company के income में काफी शांदार जम्प है और वहीं अगर quarter 3 की बात करें तो quarter 3 में company के income 19,616 करोड की थी जोकि यह बढ़कर 19,666 करोड रूपे पर पहुंच चुकी है यानि की quarter on quarter basis पर और year on year basis पर company के income में काफी अच्छी जम्प है वहीं अगर हम company के total expenses की बात करें तो ITC Limited ने quarter 4 के अंदर 12,907 करोड रूपे के expenses डिक्लायर करें है जोकि अगर आप last year के quarter 4 में देखेंगे तो 12,632 करोड की थी यानि की यहाँ पर clearly देखने को मल रहा है के company ने अपने expenses के ऊपर control किया है वहीं अगर आप quarter 3 को देखेंगे तो quarter 3 में भी company के expenses 12,702 करोड के थे यहाँ पर quarter on quarter basis पर company के expenses बड़े हैं लेकिन यहाँ पर अगर आप देखेंगे फिर भी company के expenses यही तेजी से नहीं बढ़े जस प्रकार से company के income बढ़ी है अब हम ITC limited के profit for the period की बात कर लेते हैं तो 5,225 करोड रुपे का profit company ने quarter 4 के अंदर बनाया है जो कि last year के quarter 4 में 4,260 करोड का था याने कि year on year basis पर company के profit में almost 1,000 करोड की jump हमें देखने को मिल रही है वही अगर आप देखेंगे last year के quarter 3 के अंदर 5,070 करोड का profit company ने quarter 3 में बनाया था तो quarter on quarter basis पर भी company के profit में काफी अच्छी jump देखने को मिल रही है जिसके चलते अगर आप ITC limited का earning पर share ratio भी देखेंगे तो उसमें भी काफी अच्छी jump हमें आपर देखने को मिल रही है तो overall ITC limited के result बहुत ही अच्छी निकल कर आए है जिसके चलते कल के दिन आपको इस shares के अंदर भी काफी अच्छी तेजी देखने को मिल सकती है आज के दिन अगर आप देखेंगे तो ITC limited के अंदर हमें 1.8% की गिरावट देखने को मिल रही है प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रही है लेकिन यही चीज कल के दिन हमें काफी अच्छी recovery देखने को मिल सकती है ITC के अंदर आप अपनी positions को hold कर सकते हैं यह भी एक FMCG sector की number second largest company है इंडिया की और यहाँ पर cigarette के business में company monopoly का business करती है और अगर आप यहाँ पर technical analysis करना चाहते हैं तो trade branch portal का use करते हुए अब किसी भी stocks को ITC limited के साथ में दूसरे भी किसी भी stocks को fundamentally और technical भी analysis कर सकते हैं साथ ही साथ यहाँ पर ITC limited के क्या resistance है और क्या support level है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं तो trade branch portal को use करने के लिए sign up link आपको description box में मिल जाएगी जहां से आप इनके premium version का benefit उठा सकते हैं जहाँ पर 20% का flood discount आपको यहाँ पर देखनी को मिल रहा है coupon code description box में available है मिलते हैं next video में तब तक के लिए stay connected stay updated